अगर आपको हमारी बातें पसंद आ रही हैं तो देर मत करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करना ना भूलें मजीद वीडियोस के लिए बेल आइकोन पर क्लिक करें आज हम आपको गुटने के दर्द कम करने की गिजाएं बताएंगे अधरक घुटनों के आर्थराइटेस में मुप्तिला अफराद को अधरक से भी इस्तफादा करना चाहिए अधरक में सोजिश खतम करने की खुदरती सलाहियत होती है जिससे घुटने के दर्द और सुजन को अफाका होता है सालन वगेरा में अधरक इस्तमार करने के साथ अगर आप एक प्लास गरम दूद में खुश्क अधरक जिसे सोट भी कहते हैं का एक चाय का चमचा के बराबर पिसा हुआ सफू गोल कर पी लें तो इससे भी घुटने के दर्द में कमी आ सकती है मचली घुटने में दर्द वालों को ऐसी मचलियां ज्यादा खानी चाहिएं जिन में तेल या चिकनाई ज्यादा होती है जैसे सारडीन, मैक्रिल, लेट और ट्यूना है ऐसी मचलियां ओमेगा 3 पैर्टी एसिट्स के हुसूल का अच्छा जरिया है ओमेगा 3 पैर्टी एसिट्स में बहुत सारे TP-A और DHA होते हैं ये की मॴेयाई मरखबाद, घुटने की नर्म हाटी की सोधिश और दर्द को कम करने में मददकर ثابत होते हैं ओमेगा थी पैटी एसिड्स की दाफे सोजिश खुसूसियाद से मुस्तफिक होने के लिए हफते में दो से तीन दिन मचली खानी चाहिए सोया, जोडों की हटियों में तूट फूट या ओस्टियो आर्थराइटिस की वज़ा से जोडों में दर्ड हो रहा हो तो सोया पर मपनी खुराग जादा इस्तमार करनी चाहिए तिबी तहकीक से ये बात मालूम हुई है कि माजूर कर देने वाले गुपने के तर्ड में सोया से हासिल होने वाला प्रोटीन कमी लाता है बशर्टिये कि इसका इस्तमार मामूल बना लिया जाए सोया पर मपनी खिजाएं आईसोफलेवोंस से माला माल होती है जो निपाताथ से हासिल होने वाला एक किसम का हार्मून है तिबी हलकों में ये बात तसलीम की जा चुकी है कि कुदरती तोर पर हासिल होने वाले आईसोफलेवोंस में सोजिश को रफा करने की सलाहियत होती है गुटने के शदीद दर्द मुब्तिला अफराद को चाहिए कि वो सोया मस्नुवात, मसलन सोया बर्गर्ज, सोया की फलियां और सोया मिल्क को अपनी रोज मर्रा खुराक में शामिल करें नाजरीन हमारी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुरिया नाजरीन हमारी चैनल को सबस्काइब करें, हमारे बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना होगे